कदाचीदत गोविंदो रामस्चाद्भूत वेक्रमहा विजहनतुर्वने रात्रयाम मध्यगव ब्रजयोशिताम एक दिन की बात है अलाओकि कर्म करने वाले भगवान स्रीकृष्ण और बलराम जी रात्री के समय वन में गोपियों के साथ विहार कर रहे थे उस समय भगवान श्रीकृष्ण निर्मल पीतामबर और बलराम जी जिनके शरीर पर निलामबर बड़ा सुशोवित हो रहा था दोनों के गले में फूलों के सुन्दर सुन्दर हार लटक रहे थे तथा शरीर में अंगराग सुगन्धित चंदन लगा हुआ था सुन्दर सुन्दर आभूशन भी दोनों भाई पहने हुए थे गोपियां बड़े प्रेम और आनंद से ललित स्वर में उन्हीं के गुणों का गान कर रही थी देखी क्या हुआ अभी अभी शायमकाल हुआ ही था और आकाश में तारे उगाये थे और चांदनी छिटक रही थी चारो और वन में बेला के सुन्दर गंध से मतवाले होकर भौरे इधर उधर गुन गुना रहे थे तथा जलाशे में खिली हुई कुमुदिनी की सुगंध लेकर वायु मन्द मन्द चल रही थी पूरा वन सुगंधित हो उठा उस समय उनका सम्मान करते हुए भगवान श्री कृष्ण और बलराम जी ने एक ही साथ मिलकर राग आला पा उनका राग आरोह अवरोह स्वरो के उतार चरहाओ से बहुत ही सुन्दर लग रहा था वह जगत के सवस्त प्राणियों के मन और कानों को आनंद से भर देने वाला था उनका वह गान सुनकर गोपियां मोहित हो गई थी उन्हें अपने शरीर की सुधी नहीं रही गोपियों की उनकी चोटियां खुल करके चोटियों में गूते हुए जो फूल थे वे बिखर गये गोपियों को कोई सुधी न दी अच्छा ये सात्विक भाव में भी आता है आठ प्रकार के जो सात्विक भाव बताए जाते हैं उन्में से एक ये भी है सुधी न रहना पसीना आ जाना अचानक बन में उत्सा भर जाना तो अचानक रोने जैसा मन करना इत्याद इत्यादी आठ सात्वी गवाव है गोपियों की सुधीन रही भगवान ने जब राग आलापा देखिए उसी समय की बात है एवं विक्रीडतो स्वैरं गायतो संप्रमत्तवत शंक चूड इतिख्यातो धन दानू चरो भ्यगात उसी समय वहां संक चूड नामक एक यक्ष आया वो यक्ष कुवेर का अनूचर था शुकदेव जी कहते हैं कि परिक्षित दोनों भाईयों के देखते देखते वह उन गोपियों को लेकर बेखट के उत्तर की ओर भाग चला जिनके एक मात्र स्वामी भगवान स्थी कृष्ण ही है वे गोपियां उन भगवान स्थी कृष्ण और बलराम से रो रो करके कहने लगी क्रोशंतम कृष्ण रामेती बिलोक्या स्वापरी ग्रहम यथा गादस्युनागरस्ता भ्रातरावन वधावता हा कृष्ण हा बलराम तुम मेरी रक्षा करो एक मात्र तुम ही मेरे रक्षक हो तुम ही के सहारे मैं हूँ मेरी रक्षा करो और ऐसा कह करके वे गोपियां रोने लगी जब वो यक्ष इन गोपियों को ले करके भाग आतो देखिए उन गोपियों की बात सुन करके पुकार सुन करके भगवान श्री कृष्ण और बलराम ने कहा क्या कहा मा भैष्टे प्याव भैयारावव दरोमत मैं अभी आता हूं और ऐसा कह करके इस प्रकार से अभैवानी कहते हुए भगवान हात में शाल का ब्रिक्ष ले करके और बड़े वेग से दोनों भाई उस यक्ष की ओर चल पड़े उस यक्ष ने जब देखा दोनों भाईयों को बड़ी वेग से अपनी ओर आते हुए उस यक्ष ने क्या किया गोपियों को उसी इस्थान पर छोड़ करके और वहां से वो अकेला भागने लगा बलराम जी और भगवान श्री कृष्ण गोपियों के पास गए भगवान श्री कृष्ण ने बलराम जी को गोपियों के पास ही रोक दिया और स्वयम भगवान श्री कृष्ण शाल का ब्रक्ष ले करके उस यक्ष के पीछे चल पड़े शिक्र ही भगवान च्छन भर में उस यक्ष के पास पहुँच गए देखिए भगवान ने कस कर एक घुसा जमाया उस यक्ष के हरदय पर जिससे उसके प्रान पखेर उड़ गए और उस यक्ष के मस्तक पर चूड़ा मनी थी उस चूड़ा मनी को भी भगवान ने निकाल लिया शंक चूड़म निहत्यईवम मनी मादाय भास्वरम अग्र जाया ददात प्रित्या पश्यंती नाम चयो शिताम पुना भगवान उस मनी को लेकर के बलराम जी के पास आते हैं और अपने बड़े भाई बलराम जी को चूड़ा मनी दे दी और उन गोपियों को लेकर के पुना भगवान ब्रज में लोटा है